कर cmBdPZ-fBpZ BDPZ-fBdP और यहां से आपको इसे install कर लिना है ठीक है तो देखे मेरे पास पहले से यह app install है तो मैं यहां पर इसे घ्लिक करता हूँ ठीक है के सामने खुल जाएगा यहां पर लेखा हुआ है next यहां पर हमें simple click करना है ठीक है click करने के बाद देखी यहां पर आप से नाम पूछा जा रहा है तो simple यहां पर आप अपना नाम type कर देंगे ठीक है जैसे मेरा नाम दयाल है तो मैं आपर simple type लगाता हूं वो यहां पर हमें simple type कर देना ठीक है मैं यहां पर डालने बलाओं एस आई एन जी एच द्याल सिंग ठीक है आप देखिए दोस्तों कई लोग गलती क्या करते हैं कि first name में दयाल सिंग यहां भी लिख देंगे और दयाल सिंग यहां भी लिख देंगे तो क्या होत येIsik facebook में जाके दो बारöre हो जाताएह वो गलत दीकता है इस तरह से आपका नाम Facebook के अंदर गलत हो जाताय है तो आपको यहां पर जैसे मैंने यहाँ ओर लिखालस नजिञ dispel Geon comum सीध्या सिंग पर देना है अदिक है आप देखें यहाँ पर आप से अपनी जनम तिति मागी जा रही है तो आप यहाँ पर अपनी जनम तिति सलयट कर लेंगे जैसे मेरी जन luam Biz Unity से थिए तो में यहाँ पर इसे सलयट कर ले रहाँ थीकर आप देखे दोस्तों यहां पर आपको अपना महीना करना है अपनी डेट ऑप बर्थ का जो मांट है वो इसलेट कर लेना ठीक है और यहां पर आपको दो ऑप्सन मिल जाएंगे मेल फीमेल अगर आप बॉइज हैं लड़के हैं तो आपको यहां पर क्लिक करना है अगर आप फीमेल लड़की हैं तो आपको यहां पर क्लिक करना है तो मैं यहां पर मेल करने बाला हूं ठीक है आप यहां पर दोबारा से हमें next पर click करना है अब देखिए यहाँ पर दो option फिर से मिल रहे हैं आप यहाँ पर देखिए जो आपकी country है पो स्लेट कर लेंगे जैसे मेरी country stem इंडिया है तो मैं इसे इंडिया ही रहने दूँगा ठीक है इसे cancel कर दूँगा अब देखिए तो यहाँ पर आपका mobile account यूज करके बनाना चांते हो तो आपको सबसे नीचे जाना है और यहाँ पर आपके लिए option मिल जाएगा sign up with email address और यहाँ पर simple click करना है ठीक है आप click करने के बाद यहाँ आप click करने के बाद आपको यहाँ से अपनी email id select करने के लिए बोला जाएगा ठीक है तो मैं यहाँ पर simple अपनी email id select कर देता हूं ठीक है वान मिनिट अगर आपके लिए अपनी email id से account नहीं बनाना है खाली mobile से बनाना है तो आपके लिए यहाँ पर email id डालने की कोई जरूरत नहीं है अब देखिए उसके बाद आपसे यहाँ पर password मांगा जाएगा password आपके लिए 6 अंकों से लिकर आप जितने आप पढ़ना चाहिए वह यहाँ पर type कर सकते हैं ठीक है तो मैं यहाँ पर अपना password डालने वाला हूँ जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हूंगे मैंने अपना password यहाँ पर type कर दिया और दुबारा से हमें यहाँ पर next पर click कर देना है और click करने के बाद दुबारा से हमें यहाँ पर signing पर click करना है ठीक है अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है creating your account ठीक है थोड़ी सी दिर हमें बेट करना होगा देखतें क्या होता है अब देखिए इस तरह का page आपके सामने खुलेगा और देखिए यहाँ पर signing in लिखा हुआ रहा है अब दोस्तों यहाँ पर इस तरह का page हमारे सामने खुल जाता है यहाँ पर लिखा हुआ है confirmation code तो एक one time password भीजा होगा Facebook ने हमारे email ID पर अगर आपने अपना mobile नमबर यूज किया है तो आपके mobile नमबर पर एक message आ गया होगा वहाँ पर एक code होगा 4-5 अंकों का वह आपको simple यहाँ पर type करना है ठीक है तो मैं check करके देख लेत इसको खोल कर गी यह देखिए Facebook की तरफ से और यहाँ पर 47122 लिखा हुआ है और यह वाला password हमें दुबारा से वहाँ पर डालना है ठीक है तो password था मेरा 47122 ठीक है और उसके बाद देखिए हमें यहाँ पर confirm पर simple click करना है ठीक है अब देखिए दोस्तों इस तरह का message हमें मि Facebook ठीक है उसके बाद हमें next पर click करना है अब देखिए दूस्तों इस तरह का page आपके सामने खुल जाएगा यहाँ पर लेखा हुआ edit profile picture यहाँ पर हमें दो option मिल रहे है टेक यह photo choice from gallery तो मैं gallery में से यहाँ से कोई photo select कर ले रहा हूँ चलिए यहाँ से कोई भी एक photo set करके मैं यहाँ पर लगा दे रहा हूँ ठीक है यह वाला photo मैंने select कर लिया और दन पर click कर दिया और उसके बाद देखिए दुबारा से शेप पर click कर दिया और देखिए upload होने में थोड़ा सा time लेता है उसके बाद देखिए इस तरह का page हमारे सामने खुल जाएगा यहाँ पर हमें added friend यानि कुछ friend बनाने उन पर उनको friend request पेज में है बस simple ऐसे दो चार पर click कर देना है ठीक है उसके बाद यहाँ पर done कर देना है ठीक है उसके बाद देखिए यहाँ पर हमारी Facebook ID बन चुगी है और यहाँ पर हमें दुवारा से OK पर click कर देना है जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं आप मेरी Facebook ID बनके तयार है मैं यहाँ पर अपने friend के लिए like कर सकता हूं और दोस्तों आप इस तरह से अपनी Facebook ID चला सकते है और जो भी आपके पास friend request आएगी वो इसमें आएगी और इस तरह से आपको उसे app set कर लेना ठीक है और जो सूच नहीं जो आएगी वो यहाँ पर सोओंगी ठीक है और यहाँ से आप और यहाँ पर click करके आप अपनी profile के लिए check कर सकते हो यह मेरी profile है आप इसे उपर नीचे करके देख सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा आपको मेरा वीडियो कमेंट करके आप बता सकते हैं अगर आपके लिए मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक दो बनता ही है अगर आप मेरे चैनल पर नए आ गए है तो मेरे च